पूर्वी दिल्ली के विवेक विहार में शनिवार रात को एक बेहद दर्दनाक हादसे में सात नवजात बच्चों की मौत हो गई। जानकारी के अनुसार एक शिशु देखभाल केंद्र में भीषण आग लगने से सात बच्चों की मौत हो गई है। बारह बच्चों को कल देर रात रेस्क्यू कराया गया था। उसमें से अस्पताल में इलाज के दौरान सात बच्चों की मौत हो गई है। पाँच बच्चे अभी भी अस्पताल में भर्ती हैं। दिल्ली अग्निशमन सेवा ने कहा कि उसे रात ग्यारह बज के बत्तीस मिनट पर विवेक विहार क्षेत्र के ब्लॉक बी आईटीआई के पास बेबी केयर सेंटर से आग लगने की सूचना मिली थी। नौ दमकल गाड़ियों को घटनास्थल पर भेजा गया। अधिकारियों ने बताया कि इमारत से बारह नवजात शिशुओं को रेस्क्यू किया गया। दिल्ली फायर विभाग के मुताबिक बेबी केयर सेंटर 120 गज की बिल्डिंग में बना था। फर्स्ट फ्लोर से 12 बच्चों को रेस्क्यू कराया गया था, जिसमें से सात बच्चों ने अस्पताल में दम तोड़ दिया, पांच अभी भी भर्ती हैं। एक बच्चा जो आईसीयू में था, उसने आज सुबह दम तोड़ दिया। आग लगने के कारणों का अभी तक पता नहीं चल सका है। बेबी केयर सेंटर के बगल में एक बिल्डिंग थी, उस पर भी आग की लपटें गई थी, लेकिन गनीमत ये रही कि वहां कोई जनहानि नहीं हुई है। बेबी केयर सेंटर के अंदर बड़ी संख्या में ऑक्सीजन सिलेंडर पड़े हुए हैं। कुछ ऑक्सीजन सिलेंडर आग में फटे भी थे, जो मौके पर दिखाई दे रहे हैं। दमकल के 16 वाहन रात को मौके पर पहुंचे और करीब 50 मिनट के अंदर आग पर काबू पाया गया।